Hello friends, welcome back. तो दोस्तों, महिंद्रा ने अपनी Mahindra Scorpio Classic के ऊपर से पर्दा उठा दिया है, जो कि लोगों को ज़्यादा पसंद है, ज़्यादा रफ एंड टफ है। तो चलिए बात करते हैं कि इसमें हमें कौन-कौन से चेंजेस देखने को मिलते हैं। अगर डायमेंशन की बात करें तो डायमेंशन में कोई चेंजेस नहीं है, वही डायमेंशन है। साइड प्रोफाइल देखेंगे तो साइड प्रोफाइल में भी कोई चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलते। फ्रंट प्रोफाइल में आप देखेंगे तो फ्रंट में नई ग्रिल आपको देखने को मिलती है, जो कि नई एसयूवीज़ में महिंद्रा इंट्रोड्यूस कर रही है, नया लोगो मिल रहा है। इसके साथ ही third generation M Hawk diesel engine आपको मिल जाएगा। एक महिंद्रा ने बहुत अच्छा काम किया है कि दो वेरिएंट ही लॉन्च किए हैं इसमें, एस और एस इलेवन, ताकि ज़्यादा कन्फ्यूज़न ना हो और सेल्स पर्सन को भी ज़्यादा कन्फ्यूज़न ना हो। बाकी की अगर बात करें तो 17 इंच के नए एलॉय व्हील्स आपको मिल जाते हैं, डायमंड कट फिनिशिंग के साथ। दोबारा से फ्रंट प्रोफाइल की तरफ चलें तो LED projector headlamp आपको मिल जाते हैं, काफ़ी अच्छी शेप में। नीचे आपको DRLs मिल जाते हैं, फॉग लाइट्स मिल जाती हैं। पहले से ज़्यादा ये अच्छी लग रही है, साइड प्रोफाइल भी काफ़ी अच्छी लग रही है। रियर प्रोफाइल की तरफ चलें तो रियर प्रोफाइल भी सेम वैसी ही रखी गई है, एंटी स्किड प्लेटिंग वगैरह लगा दी गई है, रूफ रेल्स आपको मिल जाती हैं। इंटीरियर की बात करें, इंटीरियर सेम वैसा ही है जैसा चल रहा था। dual टोन में इंटीरियर कर दिया गया है, अपहोल्स्ट्री का डिज़ाइन थोड़ा सा चेंज किया गया है, लेकिन इसमें आपको स्पेस वगैरह सेम वैसी ही मिल जाती है जैसी चल रही है। इसके अलावा महिंद्रा का नया लोगो अंदर स्टीयरिंग में भी आपको मिल जाएगा। 9 इंच टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगी, स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल्स वगैरह मिल जाते हैं, वही डिज़ाइन पुराना ही स्टीयरिंग का आपको मिलता है। तो ये चीज़ें आपको मिल जाती हैं। लास्ट की जो रो है उसमें टू साइड फेसिंग सीट्स लगाई गई हैं, जो कि किसी को पसंद आती हैं तो किसी को नहीं आती। तो ये कुछ चेंजेस किए गए हैं Mahindra Scorpio 2022 classic में। अभी प्राइस की बात करें तो नया प्राइस तो इसका नहीं आया, अभी पुराना ही चल रहा है, नया भी आ जाएगा एक दो दिनों में। बाकी आपको एक ऐसी लगी कमेंट में ज़रूर लिखें। Thank you, thank you so much.